वालो फैंज वाल्कम चोनाद एपिसोड ऑफ बॉलीवूद इस वीक वेल फैंज आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं शाहिद कपूर की फिल्म कबीर सिंग के अथाइस में दिन दिन के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में इन दा कंट्री ओफ इंडिया अथाइस द स्क्रीन काउंट्स लाने की कोशिश करूंगा लेकिन चलिए आज का शुरू करेंगे यह फिल्म के जो कलेक्शन है यानिक अटाइस दिन के यह देड़ करोड के नीचे नहीं गिरे यह कहीं ना कहीं एक और चालिस लग से लेके बेर कोड़ के बीच में कमाएगा एंड़ से पिछले दो दिनों से यह एक्जाक्ली बस बहुबली टू दे कंक्लूजन और उरी से कम कमा रही है पीके दंगल टाइगर जिंदा है संजू इन साई फिल्मों से ज्यादा कमाया है इसने अपने 27 तो 28 डे पे रिकॉर्ड सेट कर रही है फिल्म और इसी यह कारण है अपने 28 दिन पर यानि के अपने चौथे थर्जडे को इस फिल्म ने वेडनस डे को एक कड़ 55 लाग कमाया था तीन लाग का ड्रॉप बस तीन लाग का ड्रॉप और इस 28 डे कभीर सिंग स्माश्ट 1.52 करो रूपीज पहुत सारी फिल्मों के पहले मंडे के कलेक्शन 1.52 करोज होत है एक्जाक्ली चार हफ्तों के बाद वह है 266.26 करोड रुपे यानि के 266.26 करोज इस वर्ट कभीर सिंह स्माश्ट इस फोर डेज यानि के 28 देज फोर वीक्स यानि के 28 देज आग दे इंडियन बॉक्स ओफिस अन ओल टाइम ब्लॉक बस्टर अब गाइस पहला हफता 134.42 दूसरा हफ्ता 78.78 तूसरा हफ्ता 36.40 चौथा हफ्ता 16.66 करोड यह दर्शाता है कि अपने पाच्वे वीक में मैंने कर रात को यह कहा था यह फिल्म साथ से 8 करोड कमाने की श्रमता रखती है और यह 275 करोड प्लस का लाइफ टाम कमाने में सफल रहेगी इतना मैं आपको क आपको पसंद आए पीसोड पसंद आए पीस आपको लाइक कीजिए श्याहिकर सब्सक्राइब कीजिए तो मैं आवरें साइज साइनिंग आफ लोग रोज वरी सून तिल देन आज अलवेस से अब्सक्राइब शेकूल मान